और तुरंत गिरफ्तारी होनी चाहिए बैंक अधिकारियों की। जो दोषी हैं वो जल्द से जल्द जेल बताइए।
आप जाएंगे।
अगर इस तरह से होगा तो कोई गरीबों के लिए लड़ेगा, कोई जाएगा मदद।
का है जो ये गरीब का मदद करने के लिए जो आए थे उस पर इनके ऊपर केस दर्ज हुई।
देखिए, शुरू से मैं पैसा गबन हो गया, कैसे इनका क्रेडिट कार्ड कैसे पास हो गया, तिरानवे इक्कीस कांड संख्या है, उसी में कुर्की जब्ती हो गई।
बता कैसे
इसी गरीब के लिए मदद।
नमस्कार, इस वक्त हम बेतिया के मिर्जापुर में मौजूद हैं और यहां से एक बड़ी खबर निकल के आ रही है कि मनीष कश्यप की जो गिरफ्तारी हुई है वो तमिलनाडु वाला केस में उनके घर का कुर्की नहीं हुआ है। एक पीड़ित परिवार का बैंक के द्वारा कोई मैटर चल रहा था जिसमें मनीष कश्यप आकर के उनका मददगार बने थे और उसमें मैनेजर से जाके कुछ सवाल पूछे जो मैनेजर को बुरा लगा, वो एफआईआर किए थे। अभी फ़िलहाल मेरे साथ जो मनीष कश्यप के केस देख रहे हैं वो वकील साहब मौजूद हैं। हम उनसे जानने का प्रयास करेंगे कि ये आखिर ये किस टाइप का केस है और कैसा मामला है। तो आइए हम इन्हीं से जानते हैं।
बहुत धन्यवाद और आपको मैं फिर से धन्यवाद दूंगा कि एक गरीब पे आपकी पारखी नज़र पड़ी, एक गरीब का आवाज़ आप लोग उठा रहे हैं, इसके न्याय की लड़ाई लड़ रहे हैं। इसके लिए आपको आपके चैनल के माध्यम से सभी लोग का मैं आह्वान करूंगा, आप सभी इस गरीब के न्याय की लड़ाई में साथ दें।
सर, ये मामला जो है केस, जैसे कि बताया जा रहा है कि नया मोड़ आया है कि ये तमिलनाडु वाला केस में इनका घर का कुर्की जब्ती नहीं हुआ, एक मैनेजर के द्वारा केस किया गया था जो कि इन्हीं का पैसा था पहले से। इसमें क्या सच्चाई है और ये केस को कैसे देख रहे हैं सर, थोड़ा जानकारी देंगे।
ज़रूर, तमिलनाडु वाला तो अलग है, फोर्टी वन सी का ये नोटिस दिया गया तमिलनाडु, इसमें डीजीपी भी आए थे, वो अलग है ही। लेकिन ये इसी केस में मनीष कश्यप की कुर्की जब्ती हुई, उसी के एक सौ तिरानवे इक्कीस कांड संख्या, एक गरीब के मदद करने के लिए, एक गरीब का वो मदद क्या किए, उनको गलत सारे उन पे जितने भी केस हैं, मैं शुरू से उनका सभी केस देख रहा हूँ। आप केस के निचोड़ में जाइएगा, जड़ में जाइएगा, जितने भी मामले उन पे दर्ज हैं वो सारे मामले झूठे मनगढ़ंत मामले हैं।
अच्छा, ये मामला कब का है जो ये गरीब का मदद करने के लिए जो आए थे उस पर इनके ऊपर केस दर्ज हुई?
देखिए, शुरू से मैं बता रहा हूँ, इनका ये गरीब व्यक्ति हैं, दो सौ तीन सौ मजदूरी करते हैं, इनका जीवन यापन इसी पे निर्भर है। इनके बेटे चौदह साल का एक लड़का था, उसके दिल में छेद हो जाती है, असाध्य बीमारी हो जाता है, इलाज उसका उतना ही महंगा है। ये गरीब बेचारा कहाँ से करा पाते हैं? तो ये क्या करते हैं, किस्त पे लोन लेते हैं। गांव में चलता है कि किस्त पे चालीस हज़ार पचास हज़ार एक बार ले लीजिए, किस्त बाय किस्त सधाते रहिए।
माइक्रो फाइनेंस वाला।
हाँ हाँ, तो ये लोन लेते हैं और कर्ज लेकर बैंक में, पारस पकड़ी, यहाँ नज़दीक बैंक है पारस पकड़ी का, वहाँ पे एक लाख कुछ हज़ार ये पैसा जमा करते हैं।
ये कौन सा बैंक था?
पारस पकड़ी राष्ट्रीय थी भारतीय स्टेट बैंक, हाँ एसबीआई में जमा करते हैं पारस पकड़ी शाखा में।
एसबीआई में। हाँ,
और ये जब जाते हैं, ये पटना इन जाने वाले थे बेटा को लेकर, और जब जाते हैं पैसा लेने कि मेरा पैसा गोटा हो गया है, हम लेके जाएंगे इलाज कराएंगे, तो बैंक से पता चलता है इनका पैसा सारा गबन हो गया है, साइबर क्राइम हो गई है। तो आपकी जिम्मेवारी है, बिना इनके अनुमति के इनका एटीएम पास हो जाता है, इनका क्रेडिट कार्ड पास हो जाता है और पैसा इनका धोखा गबन हो जाता है।
गबन हो जाता
तो ये बैंक की जिम्मेवारी है।
जी जी।
हम एक विश्वास, इसी के लिए बैंक का निर्माण हुआ है कि हम अपना पैसा, धन और सोना चांदी संचय करते हैं, उनको हमारी पूंजी को, हमारी मेहनत की कमाई को उनके उनके देख रेख में जमा होती है, सुरक्षित रखा जाता है।
सुरक्षित रखा जाता
इसी के लिए बैंक का निर्माण हुआ है। जब आप हमारी पैसा सुरक्षित नहीं रख सकते तब तो आप दोषी हैं।
दोषी हैं, बिल्कुल बिल्कुल।
अब ये बेचारे इनकी इलाज नहीं होती, इलाज के अभाव में इनका बेटा मर जाता है। अब ये दर दर न्याय के लिए भटकते रहते हैं, चारों तरफ नेताओं के पास जाते हैं, पुलिस पदाधिकारी हर जगह जाते हैं, आवेदन देते हैं, कोई सुनवाई नहीं होती है। एफआईआर नज़दीकी मझौलिया जाते हैं, उस समय एफआईआर भी दर्ज, तो ये हार पाँच के जाते हैं और कोर्ट की शरण में और एक सौ छप्पन सीआरपीसी के अंतर्गत एक सौ परिवाद संख्या एक सौ छत्तीस सी दो हज़ार बीस में इनका कोर्ट में कंप्लेन केस रजिस्टर होता है। वो थाना पे जाता है और थाना पे जाने के बाद भी इनका एफआईआर एक सौ चौवन के तहत दर्ज नहीं किया जाता है। दो साल तक ऐसे ही पड़ा रह जाता है। इसी बीच ये दर बदर भटकते रहते हैं। इनको लोग बोलते हैं आप जाइए मनीष कश्यप के पास, मनीष कश्यप गरीबों के मसीहा के लिए इस क्षेत्र में जाने जाते हैं। तो मनीष कश्यप के पास ये जाते हैं, मनीष कश्यप आते हैं, इनकी यथास्थिति को देखते हैं, उनको भी अच्छा नहीं लगता है। वो जाते हैं बैंक से सवाल करते हैं कि कैसे इनका पैसा गबन हो गया, कैसे इनका क्रेडिट कार्ड कैसे पास हो गया, एटीएम कैसे पास हो गया। अब पढ़े चूँकि मनीष कश्यप तो पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, उनको हर क्षेत्र में जानकारी है, उनके सवाल का जवाब नहीं था बैंक वालों के पास, तो उल्टे में बैंक वालों ने उन पे झूठा मनगढ़ंत एफआईआर दर्ज करा दिया गया।
जी जी जी।
मनीष कश्यप का मुंह बंद करने के लिए झूठा एफआईआर दर्ज एक सौ तिरानवे इक्कीस कांड संख्या उन पे एफआईआर दर्ज करा दिया गया। उनका मामला जाता है, साले सारे पुलिस प्रशासन उसके मामलों को ट्रू कर देते हैं। और बहरहाल अभी हाल फिलहाल में मनीष कश्यप की इसी मामले में कुर्की जब्ती, हाँ कुर्की जब्ती हो जाता है।
इतना दिन से ये मामला दबी हुई थी।
मनीष कश्यप जेल चले गए इसी मामले में।
तमिलनाडु वाला भी प्रकरण है, मगर इस मामले में भी जेल चले गए मनीष कश्यप, अभी रिमांड नहीं हुए हैं इस केस में, उनकी कुर्की जब्ती इसमें हो गई। लेकिन इस गरीब
ये कंफर्म है कि जो कुर्की जब्ती हुई है वो यही केस में हुई है।
हाँ, एक सौ तिरानवे इक्कीस, हम सभी केस से जुड़े हुए हैं, देखते हैं। एक सौ तिरानवे इक्कीस कांड संख्या है, उसी में कुर्की जब्ती हो गई इसी गरीब के लिए, मदद के लिए। आप बताइए, अगर इस तरह से होगा तो कोई गरीबों के लिए लड़ेगा? कोई जाएगा मदद करने के लिए?
बिल्कुल डर लगेगा।
नहीं जाएगा।
आप तो कानून को देख रहे हैं, तो आपसे हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि अगर ये मतलब भलाई करने में अगर इनके ऊपर एफआईआर होता है तो क्या वो मैनेजर के ऊपर आप लोग क्या सोचे हैं?
हाँ, मैनेजर अभी मामला दस दिनों से हमारे पास ये फाइल आई है, हमें पहले जानकारी नहीं था, ये लेकर आई, इन्हें कोई बताया जाइए गरीबों का केस जितेंद्र भट्ट लड़ते हैं, आप जाइए उनके पास। ये आए हमारे पास, इनका देखा मैंने मामला, इनका प्राथमिकी संख्या है नौ सौ साठ बाईस है। इनके मामला पे अभी तक कोई कार्य नहीं हुई थी। मैं शनिवार के दिन, इसी शनिवार के दिन कोर्ट में सीजीएम साहब के समक्ष प्रोग्रेस रिपोर्ट इनका मांगा हूँ इनके केस का, और कार्य चल रहा है, लड़ाई जारी है। और इसमें तीन सौ चार का, चूँकि इसमें आईपीसी की सेक्शन लगा है इनके केस में बैंक वालों के ऊपर चार सौ बीस जिसमें सात साल का सज़ा है, चार सौ सड़सठ जिसमें दस साल से लेके आजीवन कारावास तक का सज़ा है, चार सौ अड़सठ है इसमें भी, हाँ इसमें भी सात साल का सज़ा है।
चार सौ।
और इसमें मैं चाहूँगा चार तीन सौ चार आईपीसी गैर इरादतन हत्या, चूँकि बैंक वालों की वजह से इनका बेटा मरा है, इसमें तीन सौ चार आईपीसी की धारा लगनी चाहिए और तुरंत गिरफ्तारी होनी चाहिए बैंक अधिकारियों की। जो दोषी हैं वो जल्द से जल्द जेल जाएंगे। हम इसके लिए प्रयासरत हैं, इसके लिए लड़ाई लड़ रहे हैं और न्याय होगा, हमें पूर्ण विश्वास है।